जो भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज के बीए, बीएससी, बीकॉम के हमारे स्टूडेंट हैं, उनके लिए कई सारी बड़ी अपडेट्स निकल के आए उनके एग्जाम से संबंधित और उनके लिए। तो वीडियो को कंप्लीट देखते रहिएगा, एक एक करके हम सारी बड़ी अपडेट्स आपको बताने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आज की जो सबसे पहली जो बड़ी अपडेट है वो आप सभी की परीक्षा की जो नया टाइम टेबल है, नई शेड्यूल वो जारी कर दी गई है। लेकिन ये जो शेड्यूल है वो B A, B S C, B com के सेमेस्टर वाले छात्रों का नहीं है, ये वार्षिक वाले छात्रों का है। और ये जो डेट शीट आई है डीडीयू यानी कि दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर यूनिवर्सिटी ने जारी की है। अभी कल देर रात शाम को जारी हुई है डेट शीट। और आप सभी की जो परीक्षाएं हैं देख लीजिए यहाँ पर कब से प्रारंभ है, 9 अप्रैल 2024 से प्रारंभ है। और ये पहले ही डेट शीट आई थी, लेकिन इसमें कुछ संशोधन किया गया है, ठीक है। तो इसमें संशोधित टाइम टेबल है, ये नया जारी किया गया है, तो आप लोग पुरानी वाली डिलीट करके ये वाली डाउनलोड कर लीजिएगा। जो भी हमारे ईयरली यानी कि वार्षिक वाले स्टूडेंट है B A, B S C, B com के फर्स्ट ईयर, ठीक है, सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर, ठीक है, उन सभी के लिए अपडेट है। अब दूसरी अपडेट की ओर बढ़ते हैं। दूसरी अपडेट जो है वो एडमिशन को लेकर है। ये भी जो अपडेट है वो दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इसमें एडमिशन जो है वो ओपन हो चुका, आप लोग अपना एडमिशन करा सकते हैं। ओके, एडमिशन की जो लास्ट डेट रखी गई वो 11 मई 2024 तक रखी गई, तो 11 मई तक आप लोग अपना हर हाल में एडमिशन करा सकते हैं। और ये जो प्रवेश फॉर्म है ये 4 अप्रैल से ओपन हो चुका है, ठीक है। तो आप लोग यानी कि आज ही से ओपन हो चुका और 11 मई तक रहेगा, इसी बीच अपना एडमिशन आप लोग करा लीजिएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट अपडेट की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो अपडेट है वो आप सभी के लिए भी ये भी महत्वपूर्ण है। ये जो अपडेट है ये रोहिलखंड यूनिवर्सिटी की ओर से आ रही है, जिसको आप लोग रोहिलखंड यूनिवर्सिटी के नाम से जानते हैं, ठीक है। महात्मा ज्योतिबा फूले रोहिलखंड यूनिवर्सिटी की ओर से आ रही है। इसमें जो भी B A, B S C, B com के स्टूडेंट हैं उनके लिए बहुत ही बड़ी अपडेट है। यहाँ पर बताया जा रहा है जो भी B A, B S C, B com के सेकेंड, फोर्थ व सिक्स सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं उनकी जो परीक्षाएं हैं वो 30 जून तक सभी परीक्षाएं संपन्न कराने की कोशिश चल रही है। मतलब कि यूनिवर्सिटी कह रही है कि हर हाल में हम 30 जून तक अपनी जो सेकेंड सेमेस्टर, फोर्थ व सिक्स सेमेस्टर के स्टूडेंट की परीक्षाएं कंडक्ट करा लें। तो इससे साबित होता है कि रोहिलखंड यूनिवर्सिटी में B A, B S C, B com के सेकेंड, फोर्थ व सिक्स सेमेस्टर की जो परीक्षाएँ हैं वो आ, मई माह में कंडक्ट कराई जाएंगी। लेकिन जैसी भी डेट, डेट शीट आएगी, शेड्यूल आएगा तो हम आपको इन्फॉर्मेशन कर देंगे। लेकिन ये पूरी कोशिश चल रही कि आप सभी परीक्षाएं जल्दी कराई जाएंगी। सॉरी, 30 जून लिखा है, ठीक है, यहाँ पर ध्यान रखेंगे 30 जून, ठीक है, 30 जून तक हर हाल में संपन्न कराना है। तो इससे साबित होता है कि आप सभी की जो परीक्षाएं मई में होंगी। बाकी अपडेट आएगी तो आपको इन्फॉर्मेशन कर दिया जाएगा। और मैं आपको एक और बड़ी अपडेट बता दे रहा हूँ, और जो डीडीयू वाले स्टूडेंट हैं यानी कि दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर यूनिवर्सिटी वाले, इन सभी स्टूडेंट के लिए बहुत सारी अपडेट्स जारी की गई हैं। तो आप लोग दीनदयाल उपाध्याय की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आप नोटिस पढ़ लीजिएगा, क्योंकि आज और कल कई नोटिस जारी की गई हैं, ठीक है। तो यह सभी आपके काम की नोटिस है, तो इनको सभी को आपको पढ़ जरूर लेना है, ठीक है।
और मैं आपको बता रहा हूँ, कल जैसे कि रज्जू भैया यूनिवर्सिटी की डेट शीट आई थी तो मैंने आपको इन्फॉर्मेशन कर दिया। इसी तरह पर डे कोई ना कोई यूनिवर्सिटी डेट शीट घोषित कर रही है। और हाँ, पूर्वांचल यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट कुछ थे जिनका रिजल्ट नहीं आया था, वो भी फाइनली आ चुका है। तो इसी तरह अपडेट्स डेली आ रहे हैं, हम आपको इन्फॉर्मेशन कर रहे हैं। और ये आपका अपना ही चैनल success2u, तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और आपका कोई क्वेश्चन है तो आप लोग पूछ सकते हैं और अपनी यूनिवर्सिटी का नाम कमेंट में ज़रूर लिख दीजिएगा ताकि कोई अपडेट आए तो आप तक सबसे पहले पहुँच सके। बाकी मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ। जय हिंद।